अस्सलाम वालेकुम, welcome है आप सबका Reda food factory YouTube channel पर। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए homeade vanilla ice cream की recipe लाई हूँ। घर की चीज़ों से बनाना सिखाऊंगी। वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक वॉच करें ताकि आपको recipe की समझ आ सके। बगैर टाइम वेस्ट किए recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक बाउल में आधा कप दूध लिया है। कस्टर्ड इस्तेमाल कर रही हूँ मैं यहाँ पे Ice cream की जगह पर। Ice cream फ्लेवर हर घर में अवेलेबल नहीं होता, इसलिए कस्टर्ड मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि कस्टर्ड हर घर में अवेलेबल होता है। तो दो चम्मच यहाँ पे कस्टर्ड के इस्तेमाल होंगे, दो खाने के चम्मच मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। खाने वाले चम्मच जो जिससे खाना यानी चावल खाए जाते हैं, वो दो चम्मच आपने इसमें लेवल करके डालने हैं, फुल भर भर के नहीं डालने, दरमियाने मतलब नॉर्मल डालना है। और अब बस आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई भी गुठली ना रहे। अच्छे से मिक्स करने के बाद कुछ इस तरह का मिक्सचर हो गया, आप देख सकते हैं। अब आपने एक सॉस पैन लेना है, यानी कि पतीला लेना है और उसके अंदर एक गिलास दूध डालना है। इस दूध को आपने अच्छे से गर्म कर लेना है मीडियम फ्लेम पर। जैसे ही दूध अच्छे से गर्म होने लगे, पकने लगे, तो इसके अंदर चीनी डालेंगे दस खाने का चम्मच। जो आम चीनी होती है वही इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, टेन टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे। चीनी को आपने इतना पकाना है कि अच्छे से मेल्ट हो जाए। चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट हो गई है। जो अब कस्टर्ड का मिक्सचर है वो थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। आपने मिक्स करना बंद नहीं करना, वरना इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी और ये मिक्सचर ख़राब हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसको आपने दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकने देना है ताकि इसमें एक उबाल आ जाए। और ये बहुत ही आसान तरीका है, ना आपको कंडेंस मिल्क बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना आपको किसी फ्लेवर की ज़रूरत पड़ेगी। तो बस इसमें एक उबाल आ चुका है आपके सामने। अब मैं इसकी फ्लेम ऑफ कर रही हूँ। आपने इसको ज़्यादा नहीं पकाना, बस दो मिनट पकाना है। इसके बाद देख सकते हैं आप कुछ इस तरह का मिक्सचर है, कुछ रनी रनी सा मिक्सचर होता है, ये पतला सा होता है। ये हमने कस्टर्ड नहीं बनाया, ये हमने कस्टर्ड मिल्क बनाया है, ठीक है। तो बस अब आपने इसको फ्रिज में रख देना है एक घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। फुल ठंडा चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए। जब तक मिल्क ठंडा हो रहा है तो हम नेक्स्ट स्टेप पर आते हैं, जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट है। बाज़ार वाले Ice cream में Whipping Cream यूज़ करते हैं, तो मैं यहाँ पे विपी विप की Whipping Cream इस्तेमाल कर रही हूँ। ये बेस्ट क्वालिटी की होती है, केक्स वाली जो Cream होती है ना, ये वो है। तो यहाँ पे मेरे पास वन के जी वाला पैक है, आप हाफ़ के जी वाला भी ख़रीद सकते हैं, किसी भी अच्छे मार्ट से आपको मिल जाएगा। आम Cream इस्तेमाल नहीं होगी, Whipping Cream से Ice cream अच्छी बनेगी। एक कप हमें Whipping Cream चाहिए और Cream बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए, फुल चिल्ड होनी चाहिए। जितनी अच्छी ठंडी Cream होगी उतनी अच्छी Ice cream बनेगी। अब यहाँ पे एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लें, कोई सा भी बाउल ले लें और इसमें Cream डाल दें।
और अब आपने इसको बीट करना है तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। मैं यहाँ इलेक्ट्रिक बीटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास ये मशीन नहीं है तो आप हैंड विस्क से भी इसको बीट कर सकते हैं, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, उससे भी बीट हो जाता है। तो देखिए चार पाँच मिनट बाद ये इस तरह से हो गई है Whipping Cream बिल्कुल अच्छे से तैयार है। आप देख सकते हैं बिल्कुल गिर नहीं रही, इसका मतलब है Whipping Cream अच्छे से विप्ड हो गई है। अब देखें जी जो हमने Milk तैयार किया था उसे मैं फ्रिज से ले आई हूँ और ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद भी ये इस तरह का लिक्विड फॉर्म में है, ये देख सकते हैं आप, इस तरह का लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए, गाढ़ा नहीं होना चाहिए। फिर Ice cream ज़्यादा अच्छी नहीं बनेगी, लिक्विड फॉर्म में होगा तभी Ice cream अच्छी बनेगी। अब आपने Whipping Cream में सारा मिक्सचर डाल देना है और मिक्सचर ख्याल कीजिएगा कि गर्म ना हो, वरना Ice cream अच्छी नहीं बनेगी, मैं आपको फिर बता रही हूँ। अब फिर इसको एक मिनट के लिए अच्छे से बीट करेंगे। अच्छे से बीट करने के बाद ज़बरदस्त सा हमारा क्रीमी मिक्सचर तैयार हो गया, ये आपके सामने है। अब आपने इसी बोल में इसको अच्छे से सेट करके एक प्लेट देकर इसको ढक्कन से मतलब कवर कर देना है और आपने पूरे दो घंटे के लिए इसे फ्रीज़र में रख देना है ठंडा होने के लिए कि थोड़ी थोड़ी जम जाए। पूरे दो घंटे बाद मैं प्लेट आपके सामने हटा रही हूँ। आपको देख के अंदाज़ा हो रहा होगा कि साइड से जो है ना Ice cream जम गई है और अंदर से अभी भी वैसी नरम है। तो बस इसकी साइड्स को इकट्ठा करेंगे और इसे एक दफ़ा अच्छे से चम्मच से या फॉर्क से मिक्स कर लेंगे। अब अगेन मैं इसको बीटर से, इलेक्ट्रिक बीटर से इसको पूरे एक मिनट के लिए बीट करूँगी ताकि ये और अच्छे से क्रीमी हो जाए। ये स्टेप करना लाजमी है, इससे आपकी Ice cream मज़ीद अच्छे और सॉफ्ट बनेगी, बाज़ार से बेहतर बनेगी। तो बस अब मशीन का काम ख़त्म होता है, पूरे एक मिनट बीट किया, अब मशीन का काम ख़त्म हो गया है। अब आपको मैं दिखाती हूँ कि ये और क्रीमी बन गई है। जैसे बाज़ार वाली Ice cream जब मेल्ट होती है ना, इस तरह का क्रीमी उसका टेक्सचर हो जाता है, आपको देख के अंदाज़ा हो गया होगा। अब बस आते हैं इसको जमाने की तरफ। कोई भी डब्बा ले लें जिसका ढक्कन हो ना हो, कोई सा भी डब्बा ले लें, उसके अंदर अब हम इस Ice cream के मिक्सचर को डालेंगे। माशाअल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त मिक्सचर बन के तैयार हुआ है, आपके सामने है। अब बस इसको एक दो बार ऐसे सेट कर लेंगे ताकि ये बैलेंस पर आ जाए। और अब कोई भी आप शॉपर ले लें, उसको कट करके इसके ऊपर लगा लें। लगाना ज़रूरी है इससे, वरना बर्फ़ बन जाएगी अगर आप नहीं लगाएंगे। दस से बारह घंटे के लिए आपने इसको फ्रीज़र में जमने के लिए रख देना है। पूरे बारह घंटे बाद मैं Ice cream ले आई हूँ, आपके सामने इसका मैं रैपर उतार रही हूँ। देखकर अंदाज़ा हो रहा है कि बिल्कुल अच्छे से सेट हो गई है, जम गई है। Ice cream स्कूपर की मदद से जो है मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। माशाअल्लाह से आपको देखकर लग रहा होगा कि कितनी आसानी से Ice cream निकल गई है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि पत्थर जैसी ये बनी है। कुछ लोग बनाते हैं तो वो पत्थर बनी होती है, वो Ice cream नहीं उसे कहते, ये Ice cream होती है रियल। ये Ice cream की रियल recipe मैंने आपको बताई है जो आप आसानी से इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं कि आप कई कई दिन तक आप बैठ के आराम से खा सकते हैं, जब दिल चाहे फ्रीज़र से निकाली और खाई।
तो ये देखिए माशाल्लाह से हमारी Ice cream मैंने निकाल ली है। मैं इसको choklate सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। आप सिंपल भी खा सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है उसके साथ आप इसको खाएँ। और इंशाल्लाह मैं जल्दी ब्राउनी भी सिखाऊंगी आपको, जिसके साथ आप ये Ice cream खा सकते हैं। और आपको आज की recipe कैसी लगी लाज़मी बताइएगा। ये मेरी तो फेवरेट है और मेरी फैमिली को बहुत पसंद है ये recipe. आप लोग भी ये recipe ट्राई करें और अपनी फैमिली में मशहूर हो जाएं। और लाज़मी बताइएगा कि आज की recipe कैसी लगी। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाज़मी कीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होगी। और कोई अगर आपको recipe सीखनी है तो मुझे कमेंट करके लाज़मी बताएं, मैं इंशाल्लाह उस बारे में लाज़मी वीडियो बनाऊंगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड के साथ। मज़ीद अच्छी और मज़ेदार recipe सीखने के लिए मेरे YouTube channel Reda food factory को सब्सक्राइब करें। पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें, यानी कि घंटी के निशान को दबा दें। इससे मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचेगी।